नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बिहार की राजव्यवस्था से संबंधित सभी महत्वपूर्ण पॉइंट को डिस्कस किया जाएगा केवल एक वीडियो में, और इसके सारे पॉइंट ghatna_chakra से लिया गया है। तो आप सभी लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा और इसका पीडीएफ को Telegram group से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आइए देखते हैं पहला पॉइंट। प्रथम मुख्यमंत्री कौन है बिहार के? तो बिहार के जो प्रथम मुख्यमंत्री हैं डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा, इनके बारे में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है BPSC के एग्जाम में। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन है? डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा है। लगातार सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री रहते हैं डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा। बिहार के प्रमुख मुख्यमंत्री के बारे में जानिए तो प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन है बिहार के? तो श्रीमती राबड़ी देवी हैं। प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन है? तो श्री महामाया प्रसाद हैं। प्रथम गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री कौन है? तो श्री महामाया प्रसाद हैं। सर्वाधिक बार मुख्यमंत्री कौन रहे हैं? तो नीतीश कुमार रहे हैं। नीतीश कुमार कितने बार मुख्यमंत्री रहे हैं? तो सात बार मुख्यमंत्री रहे हैं। भोला पासवान शास्त्री, भोला पासवान शास्त्री, डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र एवं राबड़ी देवी जो है तीन तीन बार बिहार की मुख्यमंत्री बनते हैं। नेक्स्ट है बिहार के राज्यपाल के बारे में समझिए। तो पहला है उपराज्यपाल बिहार एवं उड़ीसा 1912 से 20 तक। बिहार एवं उड़ीसा क्यों लिखा गया है? तो 1912 में जब बिहार एक अलग राज्य पश्चिम बंगाल से विभाजन के बाद बना था, तो उस समय बिहार और उड़ीसा साथ में थे, दोनों को बोला जाता था बिहार। लेकिन 1936 में आपके बिहार से उड़ीसा अलग हो जाता है, ठीक है। तो 1936 के 36 तक जो है बिहार एवं उड़ीसा साथ ही में लिखाएगा और दोनों साथ ही में थे। अब बिहार नाम से उड़ीसा जाना जाता था। तो यहाँ पर है बिहार एवं उड़ीसा 1912 से 20। तो इसके प्रथम जो उपराज्यपाल कौन थे? तो सर चार्ल्स स्टुअर्ट बेले थे। सर चार्ल्स स्टुअर्ट बेले थे। और अंतिम कौन है? तो सर एडवर्ड अल्बर्ट गए थे। सर एडवर्ड अल्बर्ट गए थे। उसके बाद है राज्यपाल बिहार एवं उड़ीसा 1920 से 37। तो प्रथम राज्यपाल कौन है? डॉक्टर सत्येंद्र प्रसन्ना सिन्हा है। और अंतिम कौन है? सर जेम्स डेविड सिप्टन है। सर जेम्स डेविड सिप्टन है। उसके बाद है बिहार के राज्यपाल 1937 से 47। अब यहाँ पर उड़ीसा हट गया है। तो बिहार के राज्यपाल में जब उड़ीसा अलग हो जाता है तो प्रथम आपके बिहार के राज्यपाल कौन होते हैं? Sir Maurice Garnier Hallett. Sir Maurice Garnier Hallett. और अंतिम बिहार के राज्यपाल कौन होते हैं? तो sir Hugh Dow. Sir Hugh Dow होते हैं। उसके बाद इस साइड में आ जाइए, स्वतंत्रता पश्चात बिहार के राज्यपाल, प्रथम पांच राज्यपाल के बारे में यहाँ पर दिया गया है, तो देख लीजिए। श्री जयराम दास दौलत राम बिहार के प्रथम रा, राज्यपाल हैं स्वतंत्रता के बाद। ध्यान रखिएगा, स्वतंत्रता के बाद स्वतंत्रता के बाद बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन है? तो श्री जयराम दास दौलत राम है। सेकंड कौन है? श्री माधव श्री हरे अन्ने। तीसरा है श्री रंगनाथ रामचंद्र दिवाकर। चौथा है डॉक्टर जाकिर हुसैन। पांचवा है श्री मृदभूषी आनंद सैनम अयंगर। उसके बाद अंतिम पाँच के बारे में यहाँ पर लिखा गया है, तो अंतिम पाँच का देख लीजिए। अभी वर्तमान में राज्यपाल कौन है? तो श्री फागू चौहान है। फागू चौहान के पहले कौन थे? तो श्री लालजी टंडन थे। और लालजी टंडन के पहले कौन थे? तो श्री सतपाल मलिक थे। बिहार में पंचायती राज, बिहार में पंचायती राज व्यवस्था, उसके बारे में समझिए। तो यहाँ पर आपको याद रखना है त्रिस्तरीय पंचायत है बिहार में। बिहार में जो है त्रिस्तरीय पंचायत है। सबसे नीचे आपके ग्राम पंचायत है, ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत जो आपके ग्राम स्तर पर, और यहाँ के आपके जो हेड होते हैं मुखिया होते हैं। उसके बाद है पंचायत समिति प्रखंड स्तर के, और यहाँ के हेड कौन होते हैं? प्रमुख होते हैं। जिला परिषद जिला स्तर के होते हैं और इसके हेड कौन होते हैं? तो जिला अध्यक्ष इसके हेड होते हैं, ठीक है। उसके बाद है परीक्षा दृष्टि से पॉइंट है, बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 8 अप्रैल 2006 से लागू हुआ। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है कि बिहार पंचायत पंचायती राज अधिनियम 2006 कब से लागू होता है? तो 8 अप्रैल 2006 से लागू होता है। बिहार पंचायती राज अधिनियम के तहत बिहार में प्रथम पंचायत चुनाव का आयोजन कब हुआ? तो मई जून 2006 को, मई जून 2006 को त्रिस्तरीय पंचायतों में महिला आरक्षण 50% एवं अत्यंत पिछड़ा वर्गों को 20% आपके आरक्षण है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। त्रिस्तरीय पंचायतों में महिला आरक्षण कितना है? 50% है एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग को जो है 20% आपके आरक्षण है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है बिहार की राजव्यवस्था के बारे में समझिए। बिहार की राजव्यवस्था के बारे में समझना है तो यहाँ पर है बंगाल से पृथक होकर बिहार एवं उड़ीसा प्रांत का गठन, इसके बारे में देखिए। तो सबसे पहले इसमें आपको ध्यान रखना है कि बिहार को जो है बंगाल से अलग होने की घोषणा कब किया गया? तो 12 दिसंबर 1911 को किया गया। कब किया गया? 12 दिसंबर 1911 को किया गया। और बिहार का गठन कब किया गया? तो 22 मार्च 1912 को बिहार का गठन किया गया है। कब किया गया? 22 मार्च 1912 को गठन किया गया। विधायी परिषद की प्रथम बैठक कब होता है? तो 20 जनवरी 1913 को कहाँ पर होता है? बांकीपुर पटना में होता है। प्रथम उपराज्यपाल कौन है? तो सर चार्ल्स स्टुअर्ट बेले हैं। प्रथम प्रथम आपके उपराज्यपाल कौन है? तो सर चार्ल्स स्टुअर्ट बेले हैं।
विधायी परिषद की सदस्य संख्या कितनी थी? तो 43 थी, इसमें 24 निर्वाचित थे और 19 मनोनीत थे। और मुख्यालय कहाँ पर था? तो पटना में मुख्यालय था। मुख्यालय कहाँ पर था? पटना में आपके मुख्यालय था। उसके बाद है भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत पूर्ण राज्य का दर्जा। भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत जो है पूर्ण राज्य का दर्जा, तो प्रथम राज्यपाल कौन बनते हैं? डॉक्टर सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा बनते हैं। डॉक्टर सत्येंद्र सत्येंद्र प्रसन्ना सिन्हा बनते हैं। और बिहार एवं उड़ीसा प्रांतीय परिषद की सदस्य संख्या कितना हो जाता है? तो 103 हो जाता है। इसमें छिहत्तर निर्वाचित होते हैं और 27 आपके मनोनीत होते हैं। प्रथम जो प्रथम बैठक कब होता है? तो 7 फरवरी 1921 को होता है। 7 फरवरी 1921 को होता है। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो वाल्टर मोरे, वाल्टर मोरे इसके अध्यक्ष होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत चुनाव व सरकार का गठन। चुनाव कब होता है? जनवरी 1937 में भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा चुनाव होता है। प्रथम सरकार का गठन 20 जुलाई 1937 को होता है। प्रथम प्रीमियर, प्रथम प्रधानमंत्री कौन बनते हैं? तो डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा बनते हैं। आज के मुख्यमंत्री उन्नीस सौ सैंतीस में प्रधानमंत्री कहलाते थे। जो आज मुख्यमंत्री हैं उन्हें उन्नीस सौ सैंतीस में प्रधानमंत्री बोला जाता था। बिहार विधानमंडल का प्रथम संयुक्त अधिवेशन कब होता है? तो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को होता है। बिहार विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष श्री रामदयालु सिंह बनते हैं। कब बनते हैं? तो 23 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को बनते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस। प्रधानमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा द्वारा जो है त्यागपत्र दे दिया जाता है 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस को। त्यागपत्र क्यों दिया जाता है? क्योंकि जो प्रधानमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा है वो राजनीतिक कैदी की रिहाई नहीं करा पा रहे थे, इसीलिए उन्होंने त्यागपत्र दे दिया था। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे। उसके बाद है कि द्वितीय चुनाव कब होता है? तो द्वितीय चुनाव होता है 1946 में। और प्रधानमंत्री कौन बनते हैं? तो डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा आपके प्रधानमंत्री बनते हैं 1946 में, आज के मुख्यमंत्री बनते हैं। उसमें विधानसभा के अध्यक्ष कौन थे? तो श्री बिंदेश्वरी प्रसाद वर्मा। ये कब बने थे? 25 अप्रैल 1946 को बने थे। उसके बाद है स्वाधीन भारत। स्वाधीन भारत सदस्य संख्या 1950 में कितना था? तो 331 था। कितना था? 331। 330 आपके प्रत्यक्ष और एक आपके मनोनीत किए जाते थे। कुल 331 आपके मेंबर थे। राज्य पुनर्गठन आयोग 1956। राज याद रखिएगा जो 331 है वो आपके विधानसभा में, ठीक है, विधानसभा में है। तो उसके बाद है राज्य पुनर्गठन आयोग 1956।
बिहार विधानसभा की सदस्य संख्या जो है 319, 318 आपके प्रत्यक्ष प्लस एक आपके मनोनीत, टोटल आपके 319 मेंबर हो गए राज्य पुनर्गठन आयोग 1956 के बाद। लेकिन 1950 में कितने थे? 331 थे, ध्यान रखिएगा। उसके बाद 1977 में जो है विधानसभा की सदस्य संख्या कितना हो गई? 325 हो गया। 324 प्रत्यक्ष और एक मनोनीत, टोटल कितना हो गया आपके? 325 हो गया 1977 में विधानसभा की सदस्य संख्या। उसके बाद है कि झारखंड के गठन, जो झारखंड उसका गठन कब होता है? तो नवंबर 2000 को इसका गठन होता है। के बाद जो है विधानसभा में कितने संख्या वर्तमान में है? तो वर्तमान में 243 मेंबर आपके बिहार के विधानसभा में हैं, ठीक है। उसके बाद है कि बिहार के विधानसभा अध्यक्ष, प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो श्री रामदयालु सिंह हैं। इनका जो अध्यक्ष का कार्यकाल कब से कब तक है इसे आप देख लीजिए। आज़ादी के बाद प्रथम अध्यक्ष कौन है? तो श्री बिंदेश्वरी प्रसाद वर्मा है, श्री बिंदेश्वरी प्रसाद वर्मा है। वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो श्री विजय कुमार सिन्हा है, श्री विजय कुमार सिन्हा है। बाकी देखिए जो अपना ghatna_chakra का एक पहला वीडियो अपलोड हुआ था उसमें बाकी जो Polity है उसका बहुत सा पार्ट को कवर किया गया था। बाकी जो ghatna_chakra है बिहार की राजव्यवस्था को यहीं पर समाप्त करता है, तो हमें भी इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करना होगा, ठीक है। तो आपको वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, और जो चैनल पर नए थे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, तभी आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। और इसका पीडीएफ को Telegram group से अपलोड डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Thank you.